कुछ बड़ी बड़ी संख्याएं, सेंस अफ लार्ज नंबर्ज हलो दोस्तों, इस वीडियो में आपका स्वाकत है पिछली वीडियो में हमने बड़ी संख्याओं के बारे में जाना आज की इस वीडियो में हम बड़ी संख्याओं से संबंधित कुछ दिल्चस्प बातें जानेंगे दीदी दीदी देखो आज के अख़बार में क्या आया है क्या है सुनू इसमें लिखा है कि भारत के शहर दिल्ली की जनसंख्या लगभग दो करोड हो चुकी है साथ ही इसमें यह भी लिखा है कि दिल्ली की आधी जनसंख्या उन लोगों से मिलकर बनी है जो भारत के अन्य राजियों से वहां काम करने आते है इसको दिल्ली की बड़ी जनसंख्या का सबसे बड़ा कारण भी माना जा रहा है दीदी यदि दिल्ली की कुल जनसंख्या में से आधी जनसंख्या वापस अपने अपने शहरों और गावों में चली जाए तो दिल्ली की जनसंख्या कितनी रह जाएगी? आप चाहें तो वीडियो को यहां रोग कर सोच सकते हैं दिल्ली की जन संख्या दो करोड है, इसका आधा हुआ एक करोड, पर दीदिया कैसे हुआ? दो करोड का आधा यानि इसके दो बराबर भाग करना जिसके लिए हम दो करोड को दो से भाग करेंगे यानि दो हुआ भाजक और दो करोड हुआ भाज्य अब भाज्य का पहला अंक दो है और भाजक भी दो है तो भाजक को किस से गुना करें कि दो आ जाए? 2 एकम 2 2 में से 2 घटाया तो बचा 0 अगर हमें 2 के टेबल में 0 लगाना है तो हमें 2 को 0 से गुणा करना होगा यहां पर हम 2 को 7 बार 0 से कुणा करेंगे और भागभल में उतनी बार 0 लिखेंगे तो भागभल कितना हुआ? 1 करोड यानि दो करोड का आधा हुआ एक करोड दीदी इसमें यहाँ भी लिखा है कि दिल्ली एक महानगर है पर फिर भी इसकी कुल जनसंख्या में से एक चौथाई ग्रामीन जनसंख्या है क्या तुम पता लगा सकते हो कि दिल्ली की ग्रामीन जनसंख्या कितनी हुई? हाँ दीदी दिलनी की कुल जन संख्या है दो करोड जैसे हमने दो करोड का आधा किया था वैसे ही उसका एक चौथाई निकालने के लिए हम दो करोड को चार से भाग करेंगे चार पंजे बीस और भाचे में छे शुन्य है चार को शुन्य से गुना करें तो शुन्य आता है तो हमारा भागफल कुछ इस प्रकार होगा तो दो करोड का एक चौथाई हुआ पचास लाख अरे वा सुनू तुमने तो जटपट उत्तर निकाल दिया पर दीदी यहां देखो यहां दिल्ली की जनसंख्या को ऐसे लिखा है तो हमें यहां कैसे पता चलता है कि हमें अलप विराम कहां लगाने है देखो सुनू हजार, लाख और करोड की संख्या लिखने के लिए टेबल बनाना तो तुम्हें आता ही है तो पहले टेबल में सभी अंकों को सही जगह पर लिख दो अब दाइं यानि की राइट ओर से शुरू करते हुए बाइं यानि लेफ्ट की ओर बढ़ो सौ के बाद एक अलप विराम लगाओ फिर दस हजार के बाद फिर दस लाख के बाद अब देखो क्या हमारे लिखी हुई संख्या और अख़बार में लिखी हुई संख्या के अलप विराम एक जैसे है हाँ दीदी यह तो बहुत आसान था इसे हम संख्यांकन की भारतिय पद्यती यानि की इंडियन सिस्टम आफ नियुमरेशन भी कहते है चलो अब मुझे बताओ कि अगर हमें पचास लाख को भी ऐसे लिखना हो तो हम कैसे लिखेंगे सबसे पहले तो हम टेबल के अनुसार पचास लाख लिख देंगे और फिर बाई ओर से सौ के बाद एक अलप विराम लगाएंगे और दस हजार के बाद एक अलप विराम लगाएंगे हाँ बिलकुल सही उत्तर इस वीडियो में हमने सीखा कि बड़ी संख्याएं जैसे लाख और करोड का आधा और एक चौथाई कैसे निकालते हैं और भारतिय संख्यांकन पद्यती के अनुसार अप विराम कैसे लगाते हैं धन्यवाद